अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं Haider TV. दोस्तों, दुनिया में लाखों लोग डेली बेसिस पर plane में सफ़र करते हैं। वैसे तो हम सबको लगता है कि जहाज़ में सफ़र करने वाले लोग बड़े ही डिसेंट होते हैं, लेकिन हकीकत में plane के सफ़र में भी ऐसे ऐसे नमूने देखने को मिलते हैं कि बंदा हैरान हो जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको plane पर रिकॉर्ड की जाने वाली सबसे अनोखी वीडियोस दिखाऊंगा। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, आप सबने बहुत से ऐसे न्यू ड्राइवर्स को देखा होगा जो कार को रिवर्स पार्किंग में नहीं लगा सकते और कोई ना कोई बंदा बाहर खड़े होकर इन्हें पार्किंग लगाने में इनकी मदद करता है। लेकिन क्या आपने कभी किसी बंदे को हेलीकॉप्टर की पार्किंग लगवाते हुए देखा है? वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक शख्स जमीन पर खड़े होकर हेलीकॉप्टर के पायलट को पार्किंग करवा रहा है। देखने में तो ये सीन बहुत ही अनयूजुअल लगता है, लेकिन असल में बहुत ज्यादा धुंध होने की वजह से पायलट बिल्कुल ब्लाइंड हो गया था और इसे नीचे वाली सरफेस का कोई आइडिया नहीं था, इसलिए नीचे खड़ा ये बंदा हेलीकॉप्टर के इतने करीब चला गया और पायलट को करेक्ट डायरेक्शन बताकर सेफली हेलीकॉप्टर को लैंड करवा दिया। बहरहाल जो भी हो, ये सीन बहुत ही अनयूजुअल लगता है। दोस्तों, वैसे तो मासूम बच्चे हर किसी को ही पसंद होते हैं, लेकिन दुनिया में कुछ नागन औरतें ऐसी हैं जो मासूम बच्चों को भी बोझ समझती हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक सोल्जर लेडी अपनी छोटी सी बेटी के साथ plane में सफर करने वाली थी। जब क्रू मेंबर्स ने इन्हें सीट पर बिठाया तो पास मौजूद एक औरत बच्ची को देखकर पागल हो गई। इसने क्रू मेंबर से कहा कि इस बच्ची और इसकी माँ को फौरन यहाँ से उठाओ क्योंकि बच्ची शोर करेगी और ये डिस्टर्ब होगी। ये औरत मासूम बच्ची के साथ बिल्कुल सफर नहीं करना चाहती थी। हालांकि वो बच्ची सो रही थी और ये flight सिर्फ एक घंटे की थी, लेकिन इस फिरौन की छोटी सिस्टर ने क्रू मेंबर पर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया ताकि इस माँ बेटी को जहाज से बाहर निकाल दिया जाए। एक और मजे की बात यह है कि ये कोविड नाइनटीन का वक्त था और ये आंटी मास्क भी लगाने के लिए तैयार नहीं थी। सबने इसे समझाने की बहुत कोशिश की कि इसकी आवाज से वो मासूम बच्ची जाग जाएगी, लेकिन ये ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे plane इसके अब्बे का है। खैर, जब ये अपनी हरकतों से बाज नहीं आई तो क्रू मेंबर ने एयरपोर्ट सिक्योरिटी को बुलवा लिया और इस फिरौन की मम्मी को फौरन अरेस्ट कर लिया गया। वेल, इससे भद्दी और फसादी औरत दुनिया में और कोई नहीं हो सकती।
I'm sorry, is that a baby?
Can
Can you please move her to another seat? Maybe.
Relax a little bit. It's okay. It's going to be okay. She's asleep.
Sit down now.
Is nobody here?
Sit down now.
I know all of you know. Nobody wants to sit next to that baby. No.
Sorry.
Yes, you're gonna move her now?
I'm not
No.
Now you're gonna move her?
Off the plane.
I'm going to remove you, please.
Excuse me?
Pardon me. Yes, come right this way.
No.
Do you have a
No, absolutely not. Do not count in my Do not touch me. Do not touch me. You're touching me.
दोस्तों, आप सबने अक्सर देखा होगा कि जब रोड पर कोई गाड़ी खराब हो जाती है तो इसे धक्का लगाकर स्टार्ट किया जाता है। इवन अगर वो स्टार्ट ना भी हो रही हो तो एटलीस्ट लोग इसे धक्का लगाकर रोड के साइड पर लगा देते हैं। लेकिन क्या आपने कभी किसी प्लेन को धक्का लगते हुए देखा है? वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एयरपोर्ट वर्कर्स एक पैसेंजर प्लेन को धक्का लगाकर रिवर्स करने की कोशिश कर रहे हैं। I don't know किस प्लेन में क्या खराबी थी, लेकिन मुझे पता नहीं था कि खराब जहाज को भी एक कार की तरह धक्का लगाया जा सकता है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि इसके हर व्हील पर तीन तीन लोग धक्का लगाकर इसे रिवर्स कर रहे हैं। मजे की बात यह है कि इन लोगों ने मिलकर जहाज को इजीली मूव भी कर लिया। बहरहाल जो भी हो, इस तरह के सीन रोज रोज देखने को नहीं मिलते। दोस्तों, आप सब टिकटॉक स्टार एलेक्स भट्टी को तो जानते होंगे। ये टिकटॉक पर बहुत ही मोटिवेशनल और नॉलेजेबल वीडियोस बनाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि भट्टी साहब अगर समहाउ एयरपोर्ट के एम्प्लॉय होते तो इनका क्या होता? वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एलेक्स भट्टी के छोटे भाई ड्यूटी कर रहे हैं। बहरहाल जो भी हो, दुनिया जिन क्राइसिस से गुजर रही है अब इन छक्कों को भी कोई ना कोई जॉब तो करनी ही पड़ेगी। लेकिन ये लोग डिसेंट जॉब्स पर भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आएंगे। मुझे तो लगता है कि अगर ऐसी छमियों को भैंस के तबेले में भी छोड़ दिया जाए तो ये लोग मुंह पर गोबर मलकर कैट वॉक शुरू कर देंगे। ये सच में हमाकत है। दोस्तों, अगर आपने कभी प्लेन में सफ़र किया है तो आप जानते होंगे कि जहाज़ में बैठने से लेकर लैंड होने तक क्रू मेंबर्स और पायलट्स यही कहते रहते हैं कि प्लेन पर स्मोकिंग की इजाज़त नहीं है। इवन प्लेन की हर सीट के ऊपर नो स्मोकिंग वाली लाइट भी हर वक्त ऑन रहती है। लेकिन क्या हो अगर कोई बंदा पायलट और क्रू मेंबर्स की इंस्ट्रक्शंस को फटे हुए शापर की तरह इग्नोर कर दे। वेल, ये जो चरसी आप देख रहे हैं, ये बंदा flight के दौरान जहाज में बैठकर सिगरेट पीना शुरू हो गया। मजे की बात यह है कि ये शख्स ऐसे सूटे लगा रहा था जैसे ये जहाज में नहीं बल्कि चाय वाले खोखे पर बैठा हुआ है। हैरानगी की बात यह है कि कोई इसे सिगरेट पीने से मना भी नहीं कर रहा और इवन क्रू मेंबर्स भी अपने काम में मसरूफ हैं। लेकिन ये जो पीछे बंदा आप देख रहे हैं इससे इससे कुछ ज्यादा ही कंसर्न है, लेकिन ये डर से इसे मना करने से भी कतरा रहा है कि कहीं ये पाउडरी हमला ही ना कर दे। बहरहाल जो भी हो, बंदे में इतना कॉन्फिडेंस तो होना ही चाहिए। दोस्तों, प्लेन को दुनिया के सबसे सेफ ट्रांसपोर्ट मेथड्स में से एक माना जाता है, लेकिन जहाज का सफर सिर्फ आपके लिए ही सेफ होता है, आपके सामान के लिए नहीं। एयरपोर्ट के वर्कर्स तो लगेज के साथ वो सलूक करते हैं जो परिजात के साथ गुर्बत में हुआ था। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें बैगेज हैंडलर्स पैसेंजर्स के सामान को उल उल के मार रहे हैं। जिस हिसाब से ये लोग बैग्स की आत्मा को रोल रहे हैं, इस तरह कीमती सामान तो दूर लोगों के बैग्स में पड़े हुए कच्चे तक फट जाएंगे। असल में बात यह है कि ये वर्कर्स जहाज से सामान निकाल निकाल कर इतने अके होते हैं कि हर एक बैग इन्हें जहर लग रहा होता है। बहरहाल ये वीडियोस देखने के बाद तो किसी का भी एयरपोर्ट से भरोसा उठ जाएगा।
दोस्तों, आप सबने कभी ना कभी घर में बैठकर मोबाइल पर लूडो गेम खेली होगी, लेकिन क्या हो अगर कोई बंदा जहाज के ऊपर बैठकर लूडो खेलना शुरू कर दे। वेल, ये जो शख्स आप दिख रहे हैं ये प्लेन के रूफ पर इस तरह बैठा है जैसे ये प्लेन नहीं बल्कि इसकी खाला जी का घर है। मजे की बात यह है कि ये शख्स ऊपर बैठकर आराम से मोबाइल भी यूज कर रहा है। पता नहीं ये बंदा ऊपर गया कैसे और एयरपोर्ट वाले इसे उतार क्यों नहीं रहे, पर जो भी हो इससे चिल बंदा दुनिया में और कोई नहीं हो सकता। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि प्लेन के अंदर कंपार्टमेंट्स होते हैं जिनमें लोग अपने हैंड कैरी को स्टोर करते हैं। वैसे तो इनमें सामान रखना कोई रॉकेट साइंस नहीं होती, लेकिन ये जो शख्स आप दिख रहे हैं इस बंदे का बैग अपर हेड कंपार्टमेंट में इस तरह फंस गया जैसे बंदा पाकिस्तान में किसी पुलिस केस के अंदर फंस जाता है। इस बेचारे ने बैग को अंदर ठूसने की बहुत कोशिश की, लेकिन बैग था कि कैबिन में जाने के लिए तैयार ही नहीं था। ये मस्कीन आधे घंटे तक घुलता रहा, पर बैग ने इसकी एक नहीं सुनी। बहरहाल साढ़े तीन साल के बाद आखिर एयर होस्टेस आई और इससे कहा कि भाई बैग को दूसरी तरफ ठूस कर चेक करे। तब कहीं जाकर इस भाई के गुर्दे में से अकल बाहर आई और बैग कैबिन में फिट हो गया। एनीवे, ये फनी मोमेंट वाकई में देखने लायक था। दोस्तों, वैसे तो ज़्यादातर जब लोग प्लेन में सफ़र करते हैं तो अपने बैग्स में कपड़े ही डालकर ले जाते हैं, लेकिन क्या हो अगर कोई बंदा समुंदर से केकड़े उठाकर अपने बैग में भर ले। वेल, ये जो अनयूजुअल एयरपोर्ट मूवमेंट आप देख रहे हैं, इसमें एक बंदा अपने बैग के अंदर केकड़े भर कर ले जा रहा था। किसी वजह से इसका बैग लीक हो गया और दर्जनों केकड़े इसके सामान से बाहर निकलकर एयरपोर्ट पर फैल गए। ये केकड़े इतने ज्यादा थे कि एयरपोर्ट पर हर तरफ क्रैब ही क्रैब नजर आ रहे थे। लोग इनसे भाग रहे थे, लेकिन ये केकड़े हर किसी के ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे। वेल, एयरपोर्ट की अथॉरिटीज ने ये केकड़े पकड़कर एयरपोर्ट से निकाले कैसे होंगे इस बात का तो पता नहीं, लेकिन उस बंदे की तो अब खैर नहीं है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।